दिवाली जैसे ही ख़त्म होती है उसके बाद छठ की तैयारी शुरू हो जाती है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ठेकुआ की रेसिपी जो छठ में पारंपरिक तौर पे बनाया जाता है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। इसे बनाने का जो तरीका आज मैं आपको बताऊंगी ना, बिगनर्स हो या एक्सपर्ट सभी लोग बना लेंगे और बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेगा। So hello and welcome back to Goldie's Kitchen और आप सभी को Goldie's Kitchen की तरफ से छठ की ढेर सारी शुभकामनाएं। और मैं यही बस कामना करती हूँ कि छठ का जो भी व्रत रखते हैं या नहीं रखते हैं, छठ माता सबकी इच्छा पूरी करे। सो आइए आज ना माता रानी को खुश करने के लिए आज हम बहुत ज़्यादा टेस्टी सा प्रसाद बनाते हैं ठेकुआ, जो कि छठ में माता रानी को चढ़ाया जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक बड़ा सा परात ले लेंगे। इस परात में हमें ऐड करना है मैदा। ट्रेडिशनली देखा जाए तो जो ठेकुआ बनाया जाता है वो गुड़ और आटे से बनता है, बट मैं यहाँ पे आटे के रिप्लेसमेंट में मैदा ले रही हूँ। आप चाहें तो एक कप आटा ले लीजिए या फिर आप आधा आटा और आधा मैदे से भी इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। लास्ट वाले वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ आटे से बनी हुई ठेकुआ की रेसिपी शेयर की थी, तो इस बार मैं आप लोगों के साथ थोड़ा अलग लेकर के आई हूँ मैदे से बनी हुई ठेकुआ की रेसिपी। तो लगभग एक कप मैंने इसमें मैदा ऐड कर दिया है, ऑल पर्पस फ्लावर। अब हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। सूजी से ना ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं और बहुत अच्छा इसका टेक्सचर हो जाता है। तो हमने यहाँ पे एक कप लिया है मैदा, तो वन फोर्थ कप हम यहाँ पे लेंगे सूजी। तो सूजी ज़रूरी नहीं है बारीक वाली ले, आप मोटी वाली या नॉर्मल वाली सूजी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सूजी ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। अब आपको तो पता ही है कि गुड़ बहुत लोग पानी में अच्छी तरीके से उसे मिक्स करके ऐड करते हैं, बट मैं यहाँ पर बहुत ही झटपट वाला ठेकुआ बना रही हूँ। तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर गुड़ को मैंने अच्छी तरीके से तोड़ लिया है। आप चाहें तो जैगरी का पाउडर मार्केट में मिलता है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो लगभग दो से तीन बड़े चम्मच हमें इसका इस्तेमाल करना है। और अगर मैं इसे वेट में देखूँ तो पचास ग्राम हमने इसमें गुड़ ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने यहाँ पे चिरौंजी ले ली है एक बड़े चम्मच के करीब, और साथ ही में हमने यहाँ पे सूखा वाला जो नारियल था ना, मैंने उसका स्किन, स्किन निकाल करके उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप इन दोनों के रिप्लेसमेंट में आप पंचमेवा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैंने इसमें और ऐड कर दिया है बारीक कटा हुआ नारियल। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे इलायची और लौंग, क्योंकि जब भी आप माता को भोग लगाने के लिए प्रसाद बनाए, खीर ही क्यों ना बनाए, उसमें लौंग और इलायची ज़रूर ऐड करें। तो इस तरीके से ना अगर आप ठेकुआ बनाते हैं और उसमें लौंग और इलायची का जो फ्लेवर आता है ना गाइस, सोने पे सुहागा, एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखें। तो मैं इसे फटाफट से क्रश करूंगी। तो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है, हमें हल्का सा इन्हें दरदरा ही रखना है। तो अच्छी तरीके से क्रश करने के बाद इस मिक्सचर को भी हमें फटाफट से परात वाले मिक्सचर में ऐड कर देना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पे आधा कप से थोड़ा सा कम चीनी का इस्तेमाल किया, क्योंकि हमने इसमें गुड़ भी ऐड किया है तो चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम ही रखेंगे। अगर आप थोड़ा सा और ज़्यादा स्वीटनेस चाहते हैं तो चीनी की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। चीनी हम यहाँ पे पाउडर करके ऐड नहीं करेंगे, खड़ा ही ऐड करेंगे। घी ऐड करेंगे दो से तीन बड़े चम्मच के करीब। घी ऐड करने के बाद सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है।
अगर आप यहाँ पे घी ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट जब भी आप माता रानी को भोग लगाने के लिए बनाएं तो आप घी ज़रूर ऐड करें। घी का जो टेस्ट है बहुत अलग आता है इस ठेकुआ में। तो ये पारंपरिक तौर पे ऐसे ही बनाया जाता है, तो वो मैं आपको पूरी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो हमने इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद ना हम इसे गूँथेंगे पानी के साथ। तो हम इसमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ दो से तीन चम्मच के करीब पानी ऐड करेंगे। जब भी आप आटे में अच्छी तरीके से मोयन मिलाएं, आप एक बार गुठली बना करके ज़रूर देख लें। कुछ इस तरीके से गुठली अगर बन रही है यानी कि मोयन परफेक्ट है। तो अब हम इसमें ना थोड़ा-थोड़ा करते हुए सिर्फ दो या तीन चम्मच के करीब पानी ऐड करेंगे और अच्छी तरीके से ना इन्हें बाइंड करना है। आटा गूंथ करके तैयार नहीं करना है, एकदम टाइट इन्हें बाइंड करना है। आटा एकदम सख्त होना चाहिए ताकि जब आप इन्हें खस्ता या ठेकुआ बनाएं तो एकदम परफेक्टली बन करके तैयार हो। आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से एकदम अच्छे से मैं इन्हें बाइंड कर रही हूँ। बस एकदम टाइटली इन्हें बाइंड करना है, आटा गूंथ करके तैयार नहीं करना है। आप चाहें तो पानी के रिप्लेसमेंट में दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट दूध भी आपको दो से तीन चम्मच का ही इस्तेमाल करना है, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि जितना ये टाइट होगा उतनी ही खस्ता आपके ठेकुआ बन करके तैयार होंगे। थोड़ा सा आपको इस स्टेज पे मेहनत करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये रेसिपी ना सब लोगों से जल्दी बन नहीं पाती है और जिनसे बन जाएगी एक बार तो कभी उनसे बिगड़ेगी भी नहीं। तो मैं बहुत सिंपल सा तरीका बता रही हूँ हमारे बिगनर्स और बैचलर्स के लिए, ताकि सभी लोग इस रेसिपी का आनंद उठा सके। तो आप देख सकते हैं बिना ज़्यादा पानी का इस्तेमाल किए मैंने इसे अच्छी तरीके से इन्हें अच्छी तरीके से बाइंड कर लिया है और मेरे चेहरे की स्माइल अभी भी है क्योंकि ये अच्छे से गूँथ गया है, तो उसी की खुशी मेरे चेहरे पे आपको देखने को मिल रही है। तो अच्छे तरीके से मैंने इसे बाइंड कर लिया है, बहुत ही सख्त आटा गूँथ करके तैयार किया है। अब मैं इसे रेस्ट होने के लिए दस मिनट के लिए ढक करके साइड में रख दूंगी। तो आप चाहें तो किसी कपड़े से भी इन्हें ढक सकते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस में हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई ले लेंगे और इस कढ़ाई में हम ऑयल ऐड करेंगे। बहुत लोग घी में भी फ्राई करते हैं, बट हम यहाँ पे ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। ऑयल अच्छी तरीके से कढ़ाई में ट्रांसफ़र करने के बाद ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच पे। याद रखिएगा धीमी आंच पे ही हमें अच्छी तरीके से इन्हें फ्राई भी करना है। डो हमारा बहुत ही अच्छे से रेस्ट हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा टाइट है। अब क्या करेंगे, इसमें से छोटा सा हम लेमन साइज़ का पोर्शन उठाएंगे और इस तरीके से इन्हें छोटे-छोटे लड्डू का शेप देंगे। ये देखिए, तो चलिए एक और लड्डू बना लेते हैं इसी तरीके से। और अब क्या करना है, इन्हें ठेकुआ का शेप देना है। तो ठेकुआ का जो शेप है ना, स्पेशल एक सांचा आता है, बट यहाँ पर सांचा ना हो तो आप फोक से बना सकते हैं या फिर कोई जाली वाली स्पैचुला हो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पर एक छोटे से ग्लास का इस्तेमाल करूँगी जिसमें पीछे डिज़ाइन ऑलरेडी दी हुई है। तो थोड़ा सा ऑयल लगा लूँगी ताकि इस पर चिपके नहीं, वैसे ऑयल लगाने की ज़रूरत है नहीं। अब क्या करेंगे, इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो थोड़ा टाइटली मैं बेस अभी नहीं दे पा रही हूँ, पहले मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से हमें प्रेस कर लेना है और बहुत ही पेशेंस के साथ इसे निकालेंगे। और ये देखिए गाइस, वाओ, बहुत ज़्यादा बढ़िया हमारी ठेकुआ बन करके तैयार हो गई है। तो चलिए एक और बनाते हैं। क्या करेंगे, इसी पे ही राउंड शेप देंगे और हल्का सा प्रेस कर लेंगे। और ये देखिए गाइस एकदम परफेक्ट। तो इसी तरीके से ना सारे ठेकुआ हम बना लेंगे। बीच बीच में आप चाहें तो इस तरीके से चिरौंजी लगा करके इन्हें और डिज़ाइनदार बना सकते हैं।
मार्केट में आपको ठेकुआ का सांचा बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि छठ का टाइम है, छठ में ठेकुआ का सांचा बहुत ही आसानी से मिल जाता है, या फिर आप ऑनलाइन भी इन्हें परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिना ठेकुआ के भी आप क्या करिए, दोनों हाथों से प्रेस करके भी इन्हें बना सकते हैं। तो ये देखिए फटाफट मैं यहाँ पे सारे ठेकुआ को बना करके रखती जाती हूँ। और अब ना यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट मैंने पूरे ठेकुआ को रेडी कर लिया है। अब बारी इन्हें फ्राई करने की। तो आइए, ऑयल भी पहले से हमने गर्म होने के लिए रख दिया था और ऑयल भी हल्का हल्का ही गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में हमें नहीं फ्राई करना है, वरना क्या होगा कि आप जैसे ही इन्हें डालेंगे ये बाहर से इनका जो कलर है वो डार्क हो जाएगा और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो हमें लगभग सात से आठ मिनट के लिए इन्हें धीमी आंच पे अच्छी तरीके से फ्राई करना है। और सात से आठ मिनट के बाद अगर लगे कि अभी भी कलर थोड़ा सा लाइट है तो आप फ्लेम को थोड़ा सा हाई करके इसका कलर डार्क कर सकते हैं। तो वैसे आपको हाई करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे ये ठेकुआ फ्राई हो रहे हैं, बहुत ही अच्छा इनका कलर भी आ रहा है। तो इन्हें ना तुरंत फ्लिप नहीं करना है, जब ये नीचे से हल्का सा सिक जाए उसके बाद फ्लिप करते हुए दोनों तरफ से अच्छा कलर आने तक सेक लेंगे। ये देखिए बहुत ही पेशेंस के साथ करिएगा, बहुत हल्के हाथों से इन्हें फ्लिप करना है, वरना क्या होगा ये टूट जाएंगे। क्योंकि मोइन के लिए हमने यहाँ पे घी का इस्तेमाल किया है। और अगर आप ऑयल में भी इन्हें फ्राई करते हैं ना, मतलब ऑयल में भी अगर आप इन्हें बनाते हैं ना, तो भी आपको बहुत ही पेशेंस के साथ काम करना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमने इन्हें फ्लिप करते हुए दोनों तरफ से अच्छा कलर आने तक सेक लिया है और बहुत ही अच्छा इनका कलर आया है, बहुत ही अच्छे से पक गए हैं और इसकी खुशबू तो लाजवाब है गाइस। तो फटाफट से क्या करेंगे, इन्हें कढ़ाई में से बाहर निकालेंगे और इसी तरीके से ना हम दूसरे बैच के ठेकुआ को भी फ्राई कर लेंगे। याद रखिएगा धीमी आंच पे इन्हें फ्राई करना है। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा टेस्टी एकदम क्रिस्पी हमारी ठेकुआ बन करके तैयार हो गई है। और गाइस दिखने में तो गाइस लाजवाब है। आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। और खाने में ना गाइस बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। तो मैं आपको इन्हें तोड़ करके भी दिखाऊंगी। पहले मैं आपको इसका शेप साइज़ वगैरह दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं चीनी जो हमने खड़ी डाली थी ना, आधी मेल्ट हो गई है और आधी बिल्कुल भी मेल्ट नहीं हुई। तो इस तरीके से आप भी ठेकुआ बनाएंगे ना तो गाइस सब लोग खुश हो जाएंगे। माता रानी आप लोगों को देख करके खुश हो जाएंगी कि बहुत अच्छा भोग बनाया है। तो इस बार छठ पे आप इस तरीके से ठेकुआ ज़रूर बनाइए और ज़रूरी नहीं है कि छठ है तो ही आप बनाएं, आप इसे किसी भी सीज़न में बना करके तैयार करके आराम से एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो अब मैं आपको इन्हें तोड़ करके भी दिखाती हूँ। और ये देखिए गाइस, वाह, बहुत ज़्यादा अमेजिंग, बहुत ज़्यादा टेस्टी हमारा ये ठेकुआ बन करके तैयार हुआ है। तो दिख रहा है ना लाजवाब, खाने में और ज़्यादा मज़ेदार है। तो इस छठ स्पेशल ठेकुआ की रेसिपी को आज ही बनाइए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तब तक के लिए guys till then take care, bye bye. मैं जल्द ही मिलूंगी आपके लिए और भी अमेजिंग से वीडियोस लेकर के। हैप्पी छठ।